वृद्धावस्था पेंशन, divyang pension, vidhva pension सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, सरकार की तरफ से सभी पेंशन धारकों को पेंशन ट्रांसफ़र हो चुकी है। दोस्तों, काफ़ी ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको पंद्रह सौ रुपये मिल रहे हैं, काफ़ी ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनको तीन हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं और काफ़ी ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनको दोस्तों पिछहत्तर सौ रुपये यानी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन दिए जा रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हैं पंद्रह सौ, तीन हज़ार और पिछहत्तर सौ रुपये, हम आपको यहाँ पर लाइव दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों आप अंत तक बने रहेगा और वीडियो को देखते रहिएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर रुकी हुई पेंशन भी कुछ लाभार्थियों को प्राप्त हो रही है, लेकिन काफ़ी ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनकी पेंशन को रोक लिया गया है। किन किन जिलों में यह पेंशन रोकी जा रही है उसके बारे में भी हम आपको दोस्तों लाइव बताने जा रहे हैं। तो अगर आप एक पेंशन धारक हैं तो इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा। आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे, एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल। ठीक है दोस्तों, यहाँ से दोस्तों हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि आप अपनी पेंशन को कैसे देख पाएंगे, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि किन-किन जिलों की पेंशन को रोक दिया गया है और किन-किन पेंशन धारकों को पेंशन मिल चुकी है। ठीक है, हम स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों आप सभी पेंशन को कैसे देखते हैं वह आपको पता ही होगा। अगर आपको नहीं पता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको तीनों पेंशन देखने को मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको वृद्धा मिल जाएगी पेंशन देखने को, दिव्यांग और विधवा। ठीक है, जो भी आपकी पेंशन है आपको करना क्या है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा योजना के विषय में, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि किन-किन जिलों में पेंशन आ चुकी है और किन-किन जिलों में पेंशन नहीं आई है।
नमस्कार एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट।
कुछ ज़िले ऐसे भी हैं जिनमें सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि इन ज़िलों में pension नहीं दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, लास्ट में आपको आ जाना है। ठीक है, अगर आप शासनादेश देखना चाहते हैं कि शासनादेश सरकार द्वारा क्या शासनादेश जारी किया गया है, तो आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी pension के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं, नई pension बनवाना चाहते हैं, उसमें क्या रूल निर्धारित किए गए हैं, कैसे आप आवेदन करवा सकते हैं, किस प्रकार से आपको pension मिलेगी, तो वह सब दोस्तों आपको यहाँ से जानकारी मिल जाती है शासनादेश में। ठीक है, लेकिन आपको देखनी है pension कि किन किन जिलों में आ चुकी है। तो सिंपल दोस्तों आपको pension सूची 2021-22 पर आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पर आपको टच कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको आपके राज्य के सभी जिले देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यह जो ऑफिशियल वेबसाइट है यह उत्तर प्रदेश की है। अगर आप उत्तर प्रदेश के नहीं हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर दोस्तों बता सकते हैं, ताकि हम आपके राज्य की भी जानकारी दे सकें, या फिर आप अपने राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी pension को चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत से ज़िले देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपका ज़िला है उसी के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सभी ज़िले यहाँ पर दिए गए हैं। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए कोई भी एक ज़िला ले लेते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं अयोध्या, आजमगढ़, बागपत, ठीक है, और यहाँ पर बांदा, बाराबंकी, बरेली, ये सभी ज़िले दिए गए हैं। तो इनमें दोस्तों pension सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र की जा रही है। तो यहाँ पर हम आपको एक ज़िला लेकर दिखा देते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर एक ज़िला लिया है। अब उसके उपरांत आपके सामने फिर से नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जहाँ पर आपको अपना दोस्तों जो विकासखंड है वह चुनना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपके ज़िले में जितने भी विकासखंड बने हुए हैं वह सभी आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अपना वही विकासखंड सिलेक्ट करना होगा जिसमें आप निवास करते हैं। या फिर दोस्तों अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से नहीं हैं, आप किसी जनपद क्षेत्र से हैं यानी कि शहरी क्षेत्र से हैं, तो आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको शहरी क्षेत्र नगर निकाय वार यहाँ पर आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आपको नगर जो है आपका वह सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो हम आपको यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में जो pension है वह दिखाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एक जो ज़िला है वह हम ले लेते हैं।
उसके बाद फिर से आपके नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जहां पर आपको आपका जो ग्राम पंचायत है वह आपको दिखाई देता है। यहाँ पर आपके सभी जो गांव हैं वह देखने को मिल जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको अपना गांव यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके उपरांत दोस्तों फिर से आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होता है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जनपद भी सिलेक्ट कर लिया है और आपका दोस्तों यहाँ पर जो विकासखंड है, ग्राम पंचायत है, वह सभी हमने सिलेक्ट यहाँ पर कर लिए हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर आप फोर्थ क्वार्टर में pension को देखते हैं तो आपको यहाँ पर जो pension है वह तीन हज़ार रुपये दिखाई देगी, जो कि तीन हज़ार रुपये pension धारकों को pension मिली हुई है। ठीक है, आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको यहाँ पर तीन तीन हज़ार रुपये pension देखने को मिलेगी। और दोस्तों जो रुकी हुई pension है, कुछ व्यक्तियों को रुकी हुई pension भी दी गई है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं नौ हज़ार रुपये यहाँ पर pension धारक को दिए गए हैं। दोस्तों यह हम अपनी तरफ से नहीं बता रहे हैं, यह एक ऑफिशियल वेबसाइट के जरिए हम आपको यहाँ पर लिस्ट दिखा रहे हैं और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि नौ हज़ार रुपये pension धारक को मिल चुके हैं। ठीक है, तीन हज़ार भी मिल रहे हैं, नौ हज़ार भी मिल रहे हैं। अब आ जाती है पिछहत्तर सौ की और दोस्तों पंद्रह सौ रुपये की। तो चलिए वह भी हम आपको बताते हैं कि किन किन व्यक्तियों को मिल रही है। तो अब की बार जो pension मिलनी थी दोस्तों वह फर्स्ट क्वार्टर में मिलनी थी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर फर्स्ट क्वार्टर में भी हम क्लिक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो pension धारकों को pension मिल रही है वह कितनी pension दी जा रही है। यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा वेट भी करना पड़ सकता है, क्योंकि सभी व्यक्ति अपनी pension का इंतजार कर रहे थे और अपनी pension को चेकआउट कर रहे हैं कि आपकी pension आई है या फिर नहीं आई है। दोस्तों आप अगर आप pension देखना चाहते हैं तो इसी प्रकार से आप अपनी pension को देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं पंद्रह पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर pension धारकों को मिले हुए हैं। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर आपकी जो पिछहत्तर सौ रुपये pension है वह भी आपको दिखाई देगी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछहत्तर सौ रुपये pension आई हुई है। लेकिन आपका सवाल होगा कि सर किन जिलों में pension को रोका गया है, तो आपको बताना चाहेंगे कि रायबरेली में, जी हाँ दोस्तों, आपका रायबरेली में जो pension है वह सरकार द्वारा रोक दी गई है। प्रदेश सरकार द्वारा यहाँ पर जो pension रोकी गई, जैसे कि हमने आपको बताया है, तो रायबरेली में दोस्तों pension को रोक दिया गया है और करीब एक लाख से, दोस्तों एक लाख से अधिक pension धारकों की pension रोकी गई है। अब यह pension क्यों रोकी गई है दोस्तों? यह जो pension रोकी गई है वह है आपकी केवाईसी को लेकर, क्योंकि दोस्तों काफ़ी व्यक्तियों ने केवाईसी नहीं कराई है। हमने भी काफ़ी वीडियो में आपको जानकारी दी है कि दोस्तों अगर आप केवाईसी नहीं कराते हैं तो आपकी pension नहीं आएगी, आपकी pension बंद हो जाएगी, आपकी pension रुक जाएगी। तो वही कार्य यहाँ पर हो रहा है। pension सरकार द्वारा जो रोकी जा रही है दोस्तों वह केवाईसी की वजह से रोकी जा रही है।
अगर आपने केवाईसी की हुई है तो आपको दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी जो pension है वह आपके अकाउंट में जल्द ही ट्रांसफ़र की जाएगी। और हाँ, आपसे हम निवेदन करेंगे कि आपको कितनी pension मिली है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपकी pension आई है या फिर नहीं आई है, आपने जनपद के साथ अपने राज्य के साथ हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर दोस्तों जरूर बताइएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंचती रहे। ठीक है, आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।